ते रुकार दे अगली खबर दा, हर्यांना देश साब का सींप पुपे अंदर सिंग हुड़ा दा वड़ा ब्यान सामने आए साब का सींप पुपे अंदर हुड़ा ने कह है कि सरकार बनी था सब तो पहला शंबू बौढडर खwnie गे लोकतंतर देविच किसाना नू की में रोक्या जा सकता है ते नाली के है कि किसाना दी गाल सुनी जावे समस्या दा हल हुएगा ते किसाना नू रोकना ते लाठियां चार्ज करना ग्यार लोकतंतरी है ते नाली के है कि हर्याना देविच जे साधी सरकार बनी ता असी किसानानों MSP दी लेगल कानूनी गरंटी देवांगे किसानों के MSP की कानूनी लड़ाई मजबूती से लड़ेंगे और सरकार को मजबूर करेंगे सुप्रीम कोट ने पटीशन सुनन तो इंकार कर देता है सुप्रीम कोट ने के है कि एटो खटरीयते उगराही दास सरकारी तरीक है ते हाई कोट दे हुकम नो सुप्रीम कोट ने बरकरार रख थे जिकरी हो गया कि पंचाब हरियाना हाई कोट ने नोटिफिकेशन रात कीते सी NRI कोटे देविच रिष्टदारा नुवी शामल कीता गया सी ते हाई कोट ने NRI कोटे तहत MBS, BDS डिग्रीयां देविच दाखले लेंड लें नियम बदलन लें सुबा सरकार दे फैसले नू रात कार देता सी ते हाई कोट मुताबिक सूबे दे नवे नियम दाखला प्रिकरिया दे विचो निर्पक्ता दिनाल समझा अता करनगे ते कोट ने टिपड़ी वी केती सी की सरकार दा इफ फैसला सही नहीं ते रुकारदेंगली खबरदा केंद्री खेती बाड़ी मंत्री शिवराद सिंग चोहान दे वलो किसान लीडरों देनाल मुलाकात कीती गई है शिवराज सिंग चोहान पंजाब प्रमुख किसान लीडरों देनाल मिलेने ते केंद्री खेती बाड़ी मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने कहा कि किसाना तो खेती देनाल सबंधत कई सुजा मिलेने किसाना ने मोधी सरकार दे कई फैसलियां ते खुशी वी जताई अलग अलग किसान संग्ठरों से बाचीत प्रारब की लग बग पचास प्रमुक किसान नेताओं से आज मैंने भेंट की है और भेंट में अन्यकों सुझाओ उनके आए हैं उनकों अभी हम बर्क आउट कर रहे हैं कुछ फसलों के मूली से संबंद थे कुछ फसल भी मायोजना के बारे में हैं जो पसू खुले घूमते हैं उसके काई फसलों के दुखसान के बारे में हैं किसान की जब फसल आए तब कौन से फैसले होने चाहिए नहीं होने चाहिए उसके बारे में सुझाओ है अनेकों सुझाओ आए हैं मैं आफिसर्स की टीम के साथ बैठा था उनको वर्काउट खरेंगे और भरकाउट करके उनमें से जो हो सकता है वो करने का प्रत्ना हम करेंगे इवागाट की कि जुनता तक लोक पक्खी स्कीमा नू पहुंचाओ ते जिकर योग है कि पंजाब कैबिनेट देविच नवे चेहरे शामल कीते गई ने ते पांज मंत्रिया नू कैबिनेट देविच था देती गई है विदायक बरिंदर कुमार गोयल मंत्री बने ने ते डॉक्टर रवज हिमाचल दी पटीशन ते केंदर तो जवाब वी मंग गया है ते आठे नवंबर तक जवाब दाखल करन दे हुकम देते ने पंजाब सरकार दी प्रोजेक्ट नू अपने कोल रखन दी मंग भी पंजाब सरकार देवलो कीती गई है हिमाचल परदेश दे मंडी जिले देवि पंजाब सरकार दे वलो दायर सिवल मुकदमे नू रद करन देली अदालत देविच ना मंजूर अर्जी दायर कीती सी हिमाचल दी अर्जी ते सुनवाई हुई है ते सुप्रीम कोट ने पंजाब सरकार दे नू नोटिस जारी करके जवाब मंग गया जिस दे हुन सुनवा आठ नवंबर नो होगी ते रुकार्दियां गली खबर्दा नगर निगमा ते नगर काउंसल दिया चोना देविचो देरी ले पंजाब अते हर्याना हाइकोट ने पंजाब सरकार नू चाड़ पाई गया हाइकोट दे चीफ जस्टिस शील नागू ते जस्टिस अनिल खेतर पाल ने सरकार नो सवाल कीता की कारजकाल खटम होंडविया और अदालत ने किया है कि अगली सुणवाई सरकार अदालत नी द द脆 कि चोना हुच मुकरम प्रोग्रेश करें पंजाब दे एड्वोकेट जर्रनल ने की है कि नगर निगमा दी वाड बंदी कारण दे मामले देविच हाई कोट दे हुकमा खिलाव सरकार दे अपील सुप्रीम कोट देविच विचार दीने जिसते चीफ जस्टस ने कहा कि सुप्रीम कोट ने कोई रोक नहीं लगाई है ते फिर सरकार चोण क्यों नहीं करवा रही पंजाब सरकार नो आखरी मौका दिन दे हाई कोट ने इना चोड़ना दा पूरा शेडियूल 14 अक्तूबर तक हाई कोट देविच पेश करन दे हुकम देते ने दिली दे हवा परदूशा नो लाएके सुप्रीम कोट देविच सुनवाई हुई है सुप्रीम कोट नो दस्या की पंजाब देविच प्राली साडनी मुड़ तो शुरू हो चुकी है सुप्रीम कोट ने एर क्वालिटी मैनेजमेंट कमीशन तो जवाब भी मंग ए मामले देविच हुण 27 स्तंबर यानि की शुकरवान उस देविच अगली सुनवाई होवेगी ते कैबिनेट फेर बदल तो बाद प्रसाशनिक फेर बदल भी होया है ते पंजाब देविच पंजाब पुलिस देविच भी वड़ा फेर बदल होया है सुबे दे 104 वड़े प्रसाशनिक अफसरां दे तबाद ले कीते गएने पच्ची आईएस नडिन में PCS अफसरां दे तबाद ले कीते गएने एक सो तरताली ASP ते DSP दियां बदल याने ते मंत्री मंडल दे फेर बदल मगरो पंजाब सरकार देवलो वड़ा प्रसाशनिक फेर बदल कीता गए पच्ची आईएस आटे नडिन में PCS अधिकारी दे तबाद ले कीते गएने ते अग्यवाद दें गाल करांगे रेलवे ट्रैक दी ते गुजरात दे सूरत ट्रैक साजिश मामले दे विच रेलवे मुलाजम काबू कीता है पुलिस ने रेलवे दे तिन करमचार यानों गिरफतार कीता है ते मुलाजमा ने प्रमोशन दिली सारी कहानी रची सी ते साजिशों ना दिवलो रची गई सी ते ट्रैक ते फिश प्लेट रख के खुद ही इस दी सूचना पुलिस नों दिती सी ते रेलवे चे ट्रैक मैन वजो करमचार यानाचन ते वड़ा हाथ सा होना जेड़ा की तले आसी अब को पता है 21 तारीकी सुबह 5 बजे के बाद कीम को संबा रेलवे ट्रैक के बीच में ट्रैन को डिरेल करने की जो कोशिश हुई थी उसमें फिश पैडल और एर सी पैडलॉक निकाल के डेट किलुमेटर जितने एरिया में निकाले गए थे तुरंत आरपी एफ जी आरपी गुजरात पुलिस की सीनियर आफिसर सूरत रूरल एस पी रेंज आईजी सर सब बहां पहुंच के जबकि ये पैडलॉक और फिश प्लेट निकाल ले हुए फोटोग्राफ जो हैं वो पुलिस को तीन बजे के करीब के भी मिले हैं तो इस तरह से पुलिस ने ये डिटेक किया है और इनके साथ और कोई इसमें जोड़ा हुआ है नहीं उसकी भी पुलिस इंक्वारी कर रही है और घटना से जुड़े हुए और नेशनल सेक्यूरिटी से जुड़े हुए और पब्लिक सेफटी से जुड़े हुए और भी जो जो सारे एंगल है उन सब पे भी पुलिस अभी इन्वेस्टिगेशन कर रही है इन तीनों को अरेस करके पुलिस रिमांड लेके पूरा गटना का रिकंस्रक्शन करके आगी की का रिवाई करेगे योजना बनाने का इनका इरादा कब से बना उसका पुलिस भी इन्वेस्टिगेशन में चल रहा है और क्लिप निकालने का भी तक जो पुलिस के पास जो इन्वेशन आया है वो तीन बज़े के आसपास से ही ये करके फिर इनोंने साइड में रख दिया होगा तीन बज़े के बाद पंदरा जितनी ट्रेने वहां से गुजरी हैं और चार पचास से पांच दस के बीच में से दो ट्रेन उसी अप साइड के ट्रैक पर से गुजरी है इन तीन आरोपियों का प्लान ट्रेन को डिरेल करने का हो ऐसा अभी पुलिस इंवस्टिगेशन में नहीं आया है इनके दो ही मोटिफ थे एक प्रसिदी या रिकगनीशन मिले और दूसरा इनका जो है वो नाइट वाला आफ चलता रहे इसके लिए इनोंने ये किया था ट्रेन को डिरेल करने का इन्वस्टिगेशन की एंगल से अभी आज कुछ सामने नहीं आया है फिर भी पुलिस ये सारी चीज़ें भी ध्यान में रखते हुए आगे की कारेवाई कर रहे है एक ये दो क्लिप निकाल के तो ये खुद मेंटेन कर सके इनका खुद का कैपसिटी भी उतना होता है प्रसिद्धी के लिए इन्होंने ये काम किया है और ये टेक्निकली स्किल सेट वाला मामला है तो इतना सारा इन्होंने निकाला, एक्जेक नंबर इतना है या नहीं, वो भी पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है, तो कि ये ट्रेल वेवहार चलता रहे है, उसके चलन बाधा ना हो, इसलिए प्रायोरिटी वो होनी भी चाहिए कि जितना हो सके उतना जल्दी ही इसको क कर दिया जाए, तो वो वास्ता में 71 निकाले हैं, कम निकाले हैं, ज्यादा निकाले हैं, वो भी एक इन्वेस्टिगेशन का एंगल है, जो रीकंस्ट्रक्शन में पुलिस काम करेगी उसके तेरु कार्दियां लिख बर्दा गाल करांगे जमू कश्मीर दी, जमू कश्मीर विदान सबा चोणा दे दुजे पड़ा देविच, कालनू छे जलेयां दियां, छबी विदान सबा सीटा ते वोटिंग होवेगी, इस देविच पच्ची इशार्या 38 लाख वोटर अपनी वोट पासकनगे, दुजे पड़ा दियां, छबी सीटा देविचो 15 सीटा, केंद चोण पर चारते वी पाबंदी लगा देती सी, अते सक्त हुकम वीचारी की ते सल, साबका मुखमंत्री अते नैशनल कॉन्फरेंस दे उपपरदान उमर अब्दूला गंदरबाल अते बेरवा तो चोण लाट रहे ने, उमर लोग सबा चोणा देविच 12 मुला सीट तो ती घार जेल तो चोण लाट रहे ने, ते दास्दी के पहले पढ़ा देविच 18 स्तंबर नूस साथ जिल्यां दिया चोवे विदा अंसबा सीटान ले वोटिंग होई सी, अस दोरान काहट इशार्या अरताली फिजदी वोटिंग होई सी, ते सब तो वाद मतदान किस्तवार द गिंती देविच वोटिंग होई सी, ते फिलाल इस बुल्टिंदेविच नहीं मेनू देव जासत देख देरो प्राइमेश टीवी तोहाँ डपना तोहाँ डेले